हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम अपने chapter crop production and management के तीन इंपॉर्टेंट एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस को डिस्कस करेंगे and those are harvesting, threshing and winnowing. Previous session में हमने बात करी थी वीड्स के ऊपर। वीड्स क्या होते हैं? ये वो अनवांटेड एंड वाइल्ड प्लांट्स होते हैं जो कि हमारे क्रॉप प्लांट्स के साथ खेतों में ग्रो कर जाते हैं। वीड्स का रिमूवल बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, अदरवाइज़ ये वीड प्लांट्स हमारे क्रॉप प्लांट्स के साथ कम्पीट करते हैं सॉइल के लिए, न्यूट्रिएंट्स के लिए, स्पेस के लिए, एयर के लिए एंड सनलाइट के लिए। तो ये सारी बातें थी जो हमने अपने प्रीवियस सेशन में कवर करी थी। आज के सेशन में हम नए तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। तो चलो जल्दी से आज के सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि magnet brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि magnet brains आप सब तक पहुँचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहाँ पे हम डिस्कस करेंगे अपनी तीन इंपॉर्टेंट एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस को। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अपनी फर्स्ट प्रैक्टिस के साथ, जो कि है harvesting. Harvesting का मतलब क्या होता है भाई? देखो, अभी तक ना हमने अपनी क्रॉप प्लांट्स को ग्रो करने के लिए जितनी भी असेंशियल कंडीशंस रिक्वायर्ड होती हैं वो सभी कंडीशंस जो है प्रोवाइड करी है। मतलब कि सबसे पहले तो हमने अच्छी क्वालिटी के सीड्स का सिलेक्शन किया, ठीक है। फिर इसके बाद में अगर सीड ट्रांसप्लांटेशन की ज़रूरत है तो सीड ट्रांसप्लांटेशन कराया, या नहीं है तो डायरेक्टली सीड्स को जो है खेतों में, जो लार्ज फील्ड होता है, जो मेन खेत होता है, वहाँ पे सो कर दिया, यानी कि सोइंग की प्रोसेस हमने परफॉर्म कर दी। उसके पहले हमने अपनी सॉइल को प्रिपेयर किया। फिर इसके बाद में क्रॉप प्लांट्स के लिए जो भी you know nutrients की रिक्वायरमेंट होती है तो उन न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट पे भी हमने फोकस किया कि भाई सॉइल में किसी तरह की न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी तो नहीं है, अगर डेफिशिएंसी है तो हमने मैन्योर्स और फर्टिलाइजर्स को ऐड किया, ठीक है। फिर इसके बाद में हमारे पास जो वीड्स वगैरह होते हैं, जो अनवांटेड प्लांट्स होते हैं, उनको भी हमने जो है ना रास्ते से हटा दिया कि किसी भी तरीके से क्रॉप प्लांट्स जो है ना, आप बोल सकते हो कि उनको you know उनकी जो ग्रोथ है वो किसी भी तरह से अफेक्ट ना हो। इरिगेशन की रिक्वायरमेंट होती है तो इरिगेशन भी हमने परफॉर्म किया कि भाई पानी, आप बोल सकते हो कि जो हमारे क्रॉप प्लांट्स हैं उनको प्रॉपर मॉइस्चर मिले, प्रॉपर जो भी उनकी वाटर के रिक्वायरमेंट्स हैं वो फुलफिल हो जाए, तो इरिगेशन प्रैक्टिस भी हमने परफॉर्म करी है। तो कुल मिलाकर के हमने अभी तक जितनी भी चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं क्रॉप प्लांट्स को ग्रो करने के लिए वो सभी चीज़ें हमने प्रोवाइड करी हैं। अब फाइनली बारी आती है इन क्रॉप प्लांट्स के ग्रो होने की और ग्रो होने के बाद मैच्योर होने की। तो ये जो प्रोसेस होती है ना कि कब तक हमारी क्रॉप प्लांट्स मैच्योर होती हैं ग्रो होकर के, इसमें ऑलमोस्ट तीन से चार महीने लग ही जाते हैं, ठीक है।
It normally takes about three to four months for a food crop to mature. तीन से चार महीने लगेंगे मैच्योर होने में। Lush green wheat fields and paddy fields turn to golden yellow at the end of this period. अगर आपको याद हो तो हमने टाइप्स ऑफ क्रॉप्स के बारे में पढ़ा था। दो टाइप्स हमने पढ़े थे, एक हमने पढ़ा था खरीफ और एक हमने पढ़ा था राबी। खरीफ के लिए हम बोलते हैं कि वो रेनी सीज़न में ग्रो करती हैं और जो हमारी राबी क्रॉप्स हैं वो विंटर सीज़न में उनको कल्टीवेट कराया जाता है। तो अगर हम फॉर सपोज़ एग्जांपल हम लेते हैं अपनी वीट का, यानी कि हम अभी क्या कर रहे हैं, गेहूं की खेती कर रहे हैं। तो गेहूं की खेती हम कब करते हैं, विंटर सीज़न में करते हैं, है ना। तो अक्टूबर नवंबर के मंथ में हमारे फार्मर्स क्या करते हैं, बीजों को जो है खेत में सो कर देते हैं ताकि गेहूँ की खेती हो पाए। फिर इसके बाद में अक्टूबर नवंबर में सोइंग की प्रोसेस हो गई। फिर दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च, ये या आप बोल सकते हो कि फरवरी से मार्च का जो मंथ होता है, ये जो दो मंथ होते हैं, इन मंथ तक यानी कि दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, इन तीन से चार महीनों में जो हमारी वीट की जो यानी कि गेहूं की जो फसल होती है, जो क्रॉप होती है, वो ग्रो करती है और मैच्योर होती है। तो इनिशियली जो गेहूं के खेत होते हैं, जब हम जब गेहूं के पौधे बड़े हो रहे होते हैं, है ना, तो उस समय हमको हमारे खेत कैसे दिखाई देते हैं, ग्रीन दिखाई देते हैं, गेहूं के खेत ग्रीन दिखते हैं। लेकिन जैसे जैसे गेहूं की फसल, गेहूं के जो क्रॉप प्लांट्स हैं वो मैच्योर होने लगते हैं, वो पकने लगते हैं, तो उनका जो कलर है वो गोल्डन येलो या गोल्डन ब्राउन हो जाता है। तो ग्रीन से लेकर के, लश ग्रीन होने से लेकर के गोल्डन ब्राउन होने तक की जो पूरी प्रोसेस होती है, इसमें तीन से चार महीने लगते हैं। और जो गोल्डन ब्राउन या जो गोल्डन येलो कलर जो अपीयर होता है खेतों में, वो कलर इंडिकेट करता है कि जो फसल है, जो क्रॉप है, वो पक चुकी है। तो यही यहाँ पे लिखा गया है कि जो वीट फील्ड्स या जो पैडी फील्ड्स यानी कि जो चावल के खेत हैं, जब वो लश ग्रीन कलर से गोल्डन येलो कलर के हो जाते हैं, तो आप कब होते हैं ये, तीन से चार महीने जब हो जाते हैं उसके एंड में। Once the crop has matured, then it is ready for cutting and gathering. अब अगर फसल मैच्योर हो चुकी है, गोल्डन ब्राउन कलर आपको अपने खेतों में दिखने लगा है फसलों का, इसका मतलब क्या कि आपकी जो क्रॉप है, जो फसल है, वो रेडी हो चुकी है, मैच्योर तो हो ही गई है। अब उसको आप कट कर सकते हो, खेतों से हटा सकते हो और इकट्ठा कर सकते हो। गैदरिंग मतलब कि इकट्ठा करना, ठीक है। तो the cutting and gathering of the matured food crop is called harvesting, और इसी प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, harvesting कहते हैं। यानी कि क्रॉप के मैच्योर होने के बाद खेतों से उसे कट करना और सभी क्रॉप प्लांट्स को, मैच्योर्ड क्रॉप प्लांट्स को, मैच्योर्ड क्रॉप को इकट्ठा करना, इसको हम कहते हैं harvesting, ठीक है। In harvesting the crop plants like wheat और rice are cut close to the ground by hand using a cutting tool called sickle. अब कटाई कैसे होती है, बेसिकली आप harvesting को हिंदी में कटाई बोल सकते हो, ठीक है ना। अगर आपने you know खेती के आप किसी भी तरह से कांटेक्ट में हो तो आप लोगों ने सुना होगा कि फार्मर जो है ना बोलते हैं कि अब खेती का समय, वो कटाई का समय आ गया है, तो अब जो है ना बहुत ही बिजी रहने वाले हैं हम, काफ़ी बिजी हो जाएंगे।
तो कटाई करी कैसे जाती है, harvesting करी कैसे जाती है? तो मैनुअली अगर हम देखें, या, यानी कि जहाँ पे ह्यूमन लेबर लगता है, जहाँ पे लोग काम करते हैं, तो हाथों से जो है कटाई करी जाती है और एक कटिंग टूल यूज़ किया जाता है जिसको हम क्या कहते हैं, सिकल कहते हैं, ठीक है। तो मैनुअली अगर harvesting की प्रोसेस हो रही है, लोग परफॉर्म कर रहे हैं harvesting को, तो वो कट कैसे करते हैं, एक कटिंग टूल से जिसका नाम है सिकल, ठीक है। काफ़ी शार्प ये टूल होता है और इससे क्या करते हैं, कुछ इस तरीके से फसल को पकड़ते हैं और बिल्कुल ज़मीन से आप समझ लो कि ज़मीन के बहुत पास से ही फसल को, मैच्योर्ड फसल को, क्रॉप को काट लिया जाता है। अगर इसकी मैं एक इमेज आपको दिखाना चाहूँ तो वो कुछ इस तरीके से होगी। आप देख सकते हैं कि ये किस तरीके से जो फसल पक चुकी है उसको पकड़ के सिकल से क्या कर रहे हैं, कुछ इस तरीके से बिल्कुल ज़मीन के, ज़मीन से ज़्यादा डिस्टेंस नहीं रहता है और उसको वहाँ से कट कर लिया जाता है, ठीक है। एक और यहाँ पे आप इमेज देख सकते हो कि किस तरीके से ये गेहूं की खेती हो रही है। गेहूं के पौधे जो क्रॉप प्लांट्स है जब वो ग्रो कर रहे होते हैं तो वो कुछ इस तरीके के दिखाई देते हैं और जैसे ही क्रॉप प्लांट्स मैच्योर हो जाते हैं, फसल पक जाती है, गेहूं के जो बीज हैं, जो सीड ग्रेन्स हैं वो आ जाते हैं, तो फसल कुछ इस तरह की दिखती है। तो जब इस तरह का खेत दिखने लगे तो समझ लो फसल पक चुकी है, अब इसको काटने का टाइम आ चुका है, ठीक है। चलो, तो ये तो अभी हमने बात करी किसकी, कि मैनुअली कैसे harvesting परफॉर्म की जाती है, है ना। ह्यूमन लेबर लगता है इसमें, लोगों को harvesting जो है परफॉर्म करनी पड़ती है, लेकिन ऑब्वियसली बात है, लोग अगर harvesting परफॉर्म करेंगे, लोग अगर कटाई में लगेंगे तो टाइम तो लगेगा ही, है ना, टाइम कंज्यूमिंग तो होता ही है। तो अगर टाइम को कंज्यूम करना है, सॉरी टाइम अगर जो है ना वेस्ट नहीं करना है, टाइम को बचाना है और साथ ही साथ you know human labour भी आपको जो है ना ज़्यादा नहीं लगाना है, तो फिर मशीन्स Available हैं। उन मशीन्स को हम क्या कहते हैं, हार्वेस्टर कहते हैं। ये हार्वेस्टर ट्रक जैसे ही दिखते हैं, आगे इनके बड़े-बड़े जो है ना कुछ आ, आप बोल सकते हो कि अटैचमेंट्स लगे होते हैं। ये अटैचमेंट्स क्या करते हैं, यानी कि जब ट्रक चलता है तो ये अटैचमेंट क्या करते जाते हैं, अपने आगे जितने भी फसलें हैं उनको आ, काटते हुए आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो सिकल से भी कर सकते हैं, यानी कि मैनुअली भी कर सकते हैं, या इस तरह की जो मशीन्स होती हैं हार्वेस्टर, उनसे भी आप बोल सकते हो कि harvesting परफॉर्म की जा सकती है, ठीक है। चलो, अब इसके बाद में नेक्स्ट स्टेप क्या है हमारी, after harvesting the crop the next step is, अच्छा the next step is threshing. एक बार आपने क्या किया है, harvesting आप सभी को अभी तक समझ में आ गई होगी, यानी कि पकी हुई फसलों को ज़मीन से कट कर देना, खेतों से कट कर लेना और उसको इकट्ठा कर लेना, बस इसी को हम कहते हैं harvesting. अब एक बार जब क्रॉप की harvesting हो जाती है तो अब नेक्स्ट स्टेप क्या होती है, Threshing होती है। In threshing seed grains are separated from crop plant stalks. इसका मतलब क्या है, देखो अगर अभी मैं आपको एक गेहूं का क्रॉप प्लांट बना करके दिखाऊं तो वो कुछ इस तरीके से रहता है। ब्राउन कलर हम यूज़ कर लेते हैं क्योंकि हमको पता है कि हमारा जो गेहूं की जो फसल है वो क्या हो चुकी है, पक चुकी है, ठीक है। और कुछ इस तरीके से इसमें हम गेहूं के बीज बना देते हैं, यानी कि गेहूं के दाने बना देते हैं, ठीक है। ये तो ये हमने क्या बना दिया, गेहूं का एक मैच्योर्ड क्रॉप प्लांट बना दिया, ठीक है। अब हमने क्या किया है, इस तरीके से harvesting करी है और सारे जो क्रॉप प्लांट्स हैं, जो फसल पक चुकी है, उसको हम इकट्ठा करके ले आए हैं। अब हुआ क्या, हमें तो सिर्फ इतने पोर्शन से मतलब है, यानी कि भाई गेहूं की अगर हम खेती कर रहे हैं तो गेहूं की खेती में हमको चाहिए क्या, गेहूं चाहिए, यानी कि उसके सीड ग्रेन्स चाहिए हैं। इतने पूरे स्टॉक का हमें कोई काम नहीं है, है कि नहीं। तो इस स्टॉक को जो है हटाया जाता है। क्या आप इस चीज़ को समझ रहे हैं? harvesting में हमने क्या किया, जो फसल पक चुकी है उसको कुछ इस तरीके से या थ्रेशर से फसलों को हम काट करके खेतों से बाहर ले आए हैं। अब अगर हम बात कर रहे हैं गेहूं की खेती की, तो ये रहा क्या, एक मैच्योर्ड गेहूं का क्रॉप प्लांट, ठीक है। तो इसमें आपको यहाँ पे गेहूं के दाने रेड कलर के दिखाई दे रहे होंगे। हमको सिर्फ इन गेहूं के दानों से मतलब है। ये जो आपको पूरा ब्राउन कलर का पार्ट दिख रहा है, ये जो आपको पूरा स्टॉक दिखाई दे रहा है, इस स्टॉक की हमें ज़रूरत नहीं है। तो करना क्या होता है कि इन सीड ग्रेन्स को स्टॉक से रिमूव करना रहता है। तो after the process of harvesting, ठीक है। तो ये जो पूरी प्रोसेस होती है जहाँ पे हम सीड ग्रेन्स को uh, जो हमारे क्रॉप प्लांट्स की जो स्टॉक होती है उससे सेपरेट करते हैं, उसी को हम क्या कहते हैं, Threshing कहते हैं, ठीक है। आई आपको बात समझ में? जैसे कि अगर आपको you know Apple खाना है तो आप एप्पल को खाने के लिए उसमें जो ऊपर उसकी स्टॉक लगी रहती है आप उसको वो हटाते हो। कभी-कभी एप्पल की उस स्टॉक में एक लीफ भी लगी होती है, स्पेशली अमरूद वगैरह में जब हम गुआवा खाते हैं अमरूद, उसमें क्या होता है पेड़ों से डायरेक्ट तोड़ के जब हम लेकर आते हैं तो उसमें लंबी सी स्टॉक लगी रहती है, उसमें पत्ती भी लगी रहती है। तो अगर हमें गुआवा खाना है, अमरूद खाना है, तो हम उसकी स्टॉक को और लीफ को हटाते हैं कि नहीं हटाते हैं? क्यों? क्योंकि हमको तो केवल फ्रूट से मतलब है। सिमिलरली हमको यहाँ पे सीड ग्रेन से मतलब है, तो सीड ग्रेन को हम हटा लेंगे और स्टॉक को भी रिमूव कर देंगे, ठीक है ना। मतलब कि सीड ग्रेन और स्टॉक को सेपरेट कर लेंगे। तो ये जो प्रोसेस होती है इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को हम कहते हैं Threshing, ठीक है। In threshing seed grains are separated from crop plant stalks. In the traditional method of threshing, the harvested crop is spread on the ground on, in a small area and various cattle like bullocks, buffaloes and camels are made to walk over it again and again in a circle. क्या होता था, अब यहाँ पे एक ट्रेडिशनल मेथड की बात हो रही है कि किस तरीके से पुराने ज़माने में Threshing की स्टेप परफॉर्म की जाती थी। जो हार्वेस्टेड क्रॉप होती थी उसको एक छोटे से एरिया में ज़मीन पे बिछा देते थे, ठीक है, और उस बिछी हुई हार्वेस्टेड क्रॉप में कुछ कैटल्स जैसे कि बुलक्स या भैंसे वगैरह या ऊँट वगैरह, कैमल्स वगैरह, उनको हार्वेस्टेड क्रॉप पे चलाया जाता था, ठीक है। जिससे क्या होता था, ऑब्वियस सी बात है यार, हमारे जो कैटल्स होते हैं, चाहे वो, अ, भैंस हो, चाहे वो बुलक्स हो, चाहे वो कैमल्स हो, वो काफ़ी भारी होते हैं। तो जब ऐसे भारी हमारे हैवी कैटल्स हमारे हार्वेस्टेड क्रॉप के ऊपर चलेंगे तो क्या होगा भाई, हमारी जो हार्वेस्टेड क्रॉप है, है ना, वो ऑब्वियसली पक चुकी है और आपने उसको खेत से हटा भी लिया है, तो जो उसका स्टॉक होता है ना वो काफ़ी, अ, सूख चुका होता है, काफ़ी you know, a, brittle होता है, यानी कि आप उसको जैसे ही थोड़ा सा भी कुछ इस तरीके से तोड़ोगे तो वो बहुत आसानी से टूट जाता है, ठीक है। तो उन स्टॉक्स को तोड़ने के लिए हैवी कैटल्स को उनके ऊपर चलाया जाता था, ठीक है। The cattle's feet crush the harvested crop plants due to which the seed grains get separate from the stalk, ठीक है। तो होता क्या था कि कैटल्स के जो फीट होते थे तो वो, अ, जो भी स्टॉक वगैरह होता है उसको, अ, या बोल सकते हो कि जो हार्वेस्टेड क्रॉप प्लांट्स हैं उसको क्रश कर देते थे। क्रश करने के कारण जो सीड ग्रेन्स होते थे वो स्टॉक से सेपरेट हो जाते थे। In large, in larger farms, a motorized machine called thresher is also used for the threshing process. और जो बड़े-बड़े फार्म होते हैं, बड़े-बड़े जिनके खेत होते हैं, वहाँ पे अगेन एक मोटराइज्ड मशीन होती है जिसको हम थ्रेशर कहते हैं, वो Threshing की प्रोसेस के लिए यूज़ की जाती है। जैसे कि हम harvesting के लिए हार्वेस्टर यूज़ कर रहे थे, वैसे ही Threshing के लिए Threshing, अ, थ्रेशर यूज़ करते हैं हम, ठीक है। चलो अब इसके बाद में नेक्स्ट चीज़ क्या है हमारे पास, देखो पहले के ज़माने में, अ, Threshing के लिए जो है, अ, या तो कैटल्स को जो है चलाया जाता था, या एक अभी जो मॉडर्न मेथड आया है मशीन यूज़ करना थ्रेशर, वो होता है। इसके बीच में एक और मेथड होता है, जैसे जब आप जो है ना, जिससे आप, अ, सीड ग्रेन्स को स्टॉक से सेपरेट कर सकते हो, और वो रहा ये मेथड। इसमें क्या करते हैं, जो बड़ी-बड़ी ऐसे आपको यहाँ पे मैच्योर फसल दिखाई दे रही होगी, इनके जो है ना बंडल्स बनाए जाते हैं और इन बंडल्स को, अ, बहुत ही ज़ोर से आपको यहाँ पे एक ड्रम दिखाई दे रहा होगा, है ना, इस ड्रम के ऊपर पटका जाता है, ज़ोर ज़ोर से मारा जाता है। तो मैच्योर्ड क्रॉप्स को, हार्वेस्टेड क्रॉप्स को जब इस तरीके से ड्रम वगैरह पे या, या किसी हार्ड सरफेस पे, रॉक वगैरह पे ज़ोर ज़ोर से पटका जाता है, बीट किया जाता है, तो नेचुरली क्या होगा, जो सीड ग्रेन्स होंगे वो निकल के बाहर आ जाएंगे स्टॉक से, स्टॉक पीछे रह जाएगी और सीड ग्रेन्स आगे आ जाएंगे, ठीक है ना। तो ये यानी कि ट्रेडिशनल मेथड होता है कैटल्स को चलवाना हार्वेस्टेड क्रॉप के ऊपर, उसको ज़मीन पे बिछा करके, अ, या एक सबसे ज़्यादा मॉडर्नाइज्ड मेथड होता है थ्रेशर मशीन का यूज़ करके, और इनके बीच में in between these two methods एक बेसिक मेथड ये हो सकता है कि आप हार्वेस्टेड क्रॉप को किसी हार्ड सरफेस के ऊपर जो है ना बीट करवाओ, जिसके कारण जो स्टॉक है वो सीड ग्रेन से अलग हो जाए।
क्योंकि जो हमारी स्टॉक है वो ऑलरेडी सूख चुकी है क्योंकि हमने उसको खेत से हटा लिया है। तो हम सबको पता है कि अगर हम आ, किसी भी प्लांट का जो कांटेक्ट है वो सॉइल से अगर हम तोड़ दें तो ऑब्वियस सी बात है वो प्लांट क्या हो जाएगा, सूख जाएगा, है ना। तो ये सारी जितनी भी फसल है ये सूखी हुई आपको यहाँ पे दिखाई दे रही होगी। तो सूखी होती है इसलिए काफ़ी नाजुक होती है, ब्रिटल होती है, आसानी से टूट जाती है। बस मुद्दा यह है कि इतनी सारी फसल रहती है कि उसको एक एक प्लांट को जो है ना हाथ से तोड़ना डिफ़िकल्ट होता है, इसलिए ऐसी प्रोसेस हमको परफॉर्म करनी पड़ती है, ठीक है। चलो, तो हमने दो स्टेप्स को डिस्कस कर लिया, एक हो गया हमारा harvesting, दूसरा हो गया हमारा Threshing. अब हम लास्ट स्टेप की बात करते हैं जिसको हम कहते हैं winnowing. Winnowing मतलब क्या? देखो, सीड ग्रेन्स को हमने स्टॉक से तो अलग कर लिया, लेकिन अभी भी जो हमारे सीड ग्रेन्स है ना वो अपनी एक पतली सी आप बोल सकते हो कि कवर में एनक्लोज्ड है, और इसी कवर को हम क्या कहते हैं, चेफ कहते हैं। यहाँ पे आपको एक इमेज दिखाई दे रही होगी, ठीक है। ये अगेन गेहूं की ही यहाँ पे बात हो रही है। तो देखो गेहूं के जो सीड ग्रेन्स हैं वो इस तरीके के आपको दिखाई दे रहे होंगे, पीच कलर के कुछ कवरिंग आपको दिखाई दे रही होगी। हमारे जो ये गेहूं के ग्रेन्स हैं, जो सीड ग्रेन्स हैं, वो इस तरह की कवरिंग्स में क्या है, एनक्लोज्ड है। हालांकि यहाँ पे हमने Threshing की जो प्रोसेस है वो ऑलरेडी हम कर चुके हैं, लेकिन फिर भी हमारे जो सीड ग्रेन्स हैं वो एक पतली सी कवरिंग में एनक्लोज्ड हैं। तो अब बारी आती है इन सीड ग्रेन्स की जो कवरिंग है, इन कवरिंग को हटाने की, ताकि हमारे जो सीड ग्रेन्स हैं वो प्रॉपरली क्या हो, एक्सपोज हो और उन सीड ग्रेन्स को हम फिर फर्दर जो है ना स्टोर कर पाएँ या आगे जा कर के यूटिलाइज़ करें, ट्रांसपोर्ट करें, जो भी हमको करना है वो हम करें, ठीक है। तो जो पूरी प्रोसेस होती है जहाँ पे हम सीड ग्रेन्स को चेफ या आप बोल सकते हो कि हे उससे सेपरेट करें, इसको हम क्या कहते हैं, winnowing कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, winnowing कहते हैं। अगेन वही बात है कि अगर आपके घर में साल भर का गेहूं आता है और अगर आपने अपने घर में मामा को आ, साल भर का गेहूं साफ़ करते हुए देखा हो तो आपको पता होगा कि किस तरीके से पूरी जो है ना साफ़ करने की प्रोसेस चलती है। सबसे पहले तो गेहूं को ला करके कुछ लोग धो देते हैं, कुछ लोग नहीं भी धोते हैं, ठीक है। उनको जो है एक बड़े सा आप बोल सकते हो कि थाली में या जो you know एक बांस की एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जिसको हम सूपा कहते हैं, ठीक है, इसमें जो है फटका जाता है गेहूं को। क्यों? क्योंकि गेहूं के दाने में इस तरह की कवरिंग होती है और ये जो चेफ है ना ये हम खा नहीं सकते हैं। आप बोलोगे कि मैम क्या ज़रूरत है एक और स्टेप परफॉर्म करने की, Threshing तक हो गया ना काम, अब winnowing करने की क्या ज़रूरत है, क्या ज़रूरत है इस कवरिंग को हटाने की, ऐसे ही खा लेंगे सीड ग्रेन्स? नहीं खा सकते। क्यों? क्योंकि ये हम डाइजेस्ट नहीं कर सकते हैं। जो हमारे कैटल्स होते हैं ना वो डाइजेस्ट कर लेते हैं, लेकिन हम डाइजेस्ट नहीं कर सकते हैं, इसीलिए इनको हटाने की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है ना। ऑब्वियसली बात है, सीड ग्रेन्स को हमने गेहूँ हमने उगाया क्यों है, अपने लिए तो उगाया है ना, तो इसकी कवरिंग हटाना ज़रूरी होता है। तो घरों में आ, क्या किया जाता है, इस तरह से सूपा होता है, उसमें गेहूँ को फटका जाता है, वो देसी प्रोसेस होती है winnowing की, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, क्योंकि ये जो चेफ है ना ये जो कवरिंग है ये काफ़ी आप बोल सकते हो कि डेलिकेट होती है, बहुत पतली होती है। तो जैसे ही आप गेहूं को फटकते हो तो क्योंकि ये हल्की होती है तो ये उड़ जाती है, ठीक है। और जब ये उड़ेगी तो गेहूं का दाना भारी होता है, तो गेहूं का दाना भारी जो भारी है वो अपने पास ही रह जाता है और ये जो कवरिंग है वो, ये जो चेफ है, जो हे है वो अलग हो जाती है, ठीक है। तो इसे हम कहते हैं क्या, Winnowing. तो एक प्रॉपर डेफिनेशन क्या हो सकती है Winnowing की? Through, uh, though the process of threshing brings out grains from the cut and dried crop plants, but this grain is mixed with chaff and hay and has to be cleaned by separating from chaff and hay before it can be used. Uh, this is done by the process of winnowing. The process of separating grain from chaff and hay with the help of wind is called winnowing, क्योंकि इस प्रोसेस में विंड इन्वॉल्व हो रही है इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं, winnowing कहते हैं, ठीक है। क्योंकि हवा के कारण ही, क्योंकि जो हमारा चेफ है वो बहुत हल्का होता है, तो जैसे ही उसको हम फटकते हैं, ठीक है ना, तो हवा के कारण जो चेफ है वो हल्की होती है, वो उड़ जाती है और जो गेहूं के जो दाने हैं वो भारी होते हैं, वो पीछे रह जाते हैं। When the grain mixed with chaff and hay is made to fall from the height in blowing wind, the grain, अच्छा अब खेतों में किस तरीके से Winnowing की प्रोसेस की जाती है वो बताया जा रहा है कि हमारे जो ग्रेन्स हैं जो कि मिक्स होते हैं, ये सिर्फ गेहूं की बात नहीं है, ये जो बाकी सीड ग्रेन्स हैं वो सभी की बात हो रही है। तो हमारे जो ग्रेन्स हैं वो जब वो चेफ और हे के साथ जो मिक्स होते हैं, जब उनको हम बहती हुई हवा में एक हाइट के साथ क्या करते हैं, एक हाइट पे क्या करते हैं, गिराते हैं, the grain being heavy falls straight to the ground, whereas the chaff and hay being much lighter are carried some distance away by the wind. बहती हुई हवा में हम हाइट से क्या करते हैं, अपने दानों को, ग्रेन्स को गिराते हैं, ठीक है। तो क्योंकि ग्रेन्स हमारे भारी होते हैं तो वो सीधे के सीधे नीचे गिर जाते हैं और जो चेफ वगैरह वो हल्का है तो वो हवा के साथ आगे जा कर के गिर जाते हैं। तो इस तरीके से ग्रेन्स अलग हो जाते हैं और उनकी कवरिंग चेफ और हे वगैरह अलग हो जाता है, ठीक है। ये आपको यहाँ पे पिक्चर दिखाई दे रही होगी, तो ये पिक्चर हमें किस तरीके से प्रोसेस होती है वही बताई जा रही है। The grains forms a separate heap and can be collected and packed in gunny bags, ठीक है। ग्रेन्स का जो अलग से एक ढेला बन चुका है, हीप जिसको हम कहते हैं, इसको अब हम कलेक्ट करते हैं और बोरों में भर के पैक कर देते हैं। अब a combine is a huge machine which cuts the standing cereal crop like wheat in the fields, threshes it and separates the chaff from grain in one operation. अभी तक हमने क्या देखा, हमने harvesting देखी, हमने Threshing देखी, हमने winnowing देखी, है ना। Threshing में हमने देखा कि या तो सिकल से लोग ही जो है ना कटाई कर लेते हैं क्रॉप प्लांट्स की, मैच्योर्ड प्लांट्स की, या थ्रेशर का यूज़ करते हैं, फिर सॉरी हार्वेस्टर का यूज़ करते हैं। फिर इसके बाद Threshing में हमने क्या देखा कि या तो जो है ना Threshing परफॉर्म की जाती है, यानी कि लोग जो है जो हमारी हार्वेस्टेड क्रॉप्स है उसको हार्ड सरफेस पे ज़ोर ज़ोर से पटकते हैं ताकि स्टॉक और ग्रेन सेपरेट हो जाए, या फिर थ्रेशर का जो है यूज़ किया जाता है। अब यहाँ पे एक और मशीन की बात हो रही है जिसको हम क्या कहते हैं, कंबाइन कहते हैं। जैसा नाम है वही काम है। कंबाइन का मतलब क्या, एक साथ इकट्ठा करना। तो ये जो कंबाइन मशीन है ये क्या करती है, तीनों के तीनों काम या बोल सकते हो कि एक साथ परफॉर्म कर लेती है। यानी कि ये जो ह्यूज मशीन है ये स्टैंडिंग सीरियल क्रॉप्स को, जैसे कि गेहूं वगैरह, इनको कट भी कर लेगी, इसके अलावा Threshing भी परफॉर्म कर लेगी और जो ग्रेन है उनको चेफ से भी सेपरेट कर देगी, है ना। तो इसको हम क्या कहते हैं, कंबाइंड मशीन, कि ये एक काम नहीं कर रही है, ये कई सारे काम एक साथ परफॉर्म कर रही है, Threshing का भी, harvesting का भी, Threshing का भी और winnowing का भी, ठीक है। This grain is clean and can be directly filled in gunny bags and there is no need of winnowing, यानी कि अलग से आपको winnowing की प्रोसेस करने की ज़रूरत नहीं है। कंबाइन अगर मशीन आप यूज़ कर रहे हो तो वो जो आपको सीड ग्रेन्स निकाल करके दे रही है वो एकदम क्लीन होते हैं, तो आप उनको as it is directly बोरो में पैक कर सकते हो। Winnowing की प्रोसेस फर्दर परफॉर्म करने की ज़रूरत नहीं है। तो देखा जाए तो ये काफ़ी कन्वीनियंट है, बस वही है कि वन टाइम इन्वेस्टमेंट है। एक बार अगर आप इस महंगी सी मशीन को ख़रीद लेते हो, अगर हमारे किसान खरीद लेते हैं, तो होगा क्या कि तीन अलग अलग स्टेप को परफॉर्म करने का जो टाइम है, जो लेबर है, वो रिड्यूस हम कर सकते हैं। लेकिन एक डिसएडवांटेज भी है। क्या है वो disadvantage? One of the disadvantages of using the machines like combines is that it reduces the yield of hay, जिसको हम भूसा कहते हैं, ठीक है, which is used as a fodder for cattle. अब ऑब्वियसली बात है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि आ, जैसे कि हमारे जो सीड ग्रेन्स वगैरह जो होते हैं उनको हम स्टॉक से सेपरेट कर देते हैं, ठीक है ना। सीड ग्रेन्स की जो कवरिंग होती है, चेफ, हे, हे मतलब कि भूसा, है ना, वो हम खा नहीं सकते हैं, तो इसलिए उनको हम सीड ग्रेन से अलग कर देते हैं। अब सवाल ये है कि इतना सारा जो मैच्योर्ड क्रॉप प्लांट्स की जो स्टॉक है, जो हे है, जो चेफ जो हम निकाल रहे हैं, उसका होगा क्या? ऑब्वियस सी बात है उसको हम यूटिलाइज, यानी कि हम ह्यूमन बींग्स जो है खा नहीं सकते हैं, लेकिन कोई और तो कंज्यूम कर सकता है ना। कोई और मतलब कौन? हमारे कैटल्स, हमारे जो कैटल्स होते हैं वो आ, उनके आप बोल सकते हो कि फोडर यानी कि उनके खाने की तरह यूज़ किया जा सकता है चेफ को, हे को, या जो हार्वेस्टेड क्रॉप्स हैं उनकी स्टॉक को, ठीक है। तो मेन प्रॉब्लम क्या होती है कंबाइंड मशीन को यूज़ करने की, कि ये जो है उसी भूसे की जो यील्ड होती है ना उसको कम कर देते हैं। अब आप बोलोगे कि मैम मशीन से भूसे का क्या रिलेशन है, कंबाइंड मशीन का भूसे से क्या रिलेशन है, कैसे जो है ना भूसा कम निकल के आता है जब अगर हम कंबाइंड मशीन को यूज़ करते हैं। तो होता क्या है, मैंने आपको क्या समझाया था harvesting के प्रोसेस में कि harvesting में जो क्रॉप प्लांट्स होती है ना उनको बिल्कुल सॉइल के ऊपर से जो है ना सेपरेट कर लिया जाता है। मतलब ये नहीं कि जैसे कि आपकी ये सॉइल है और यहाँ पे आपका जो भी मैच्योर्ड क्रॉप प्लांट है वो लगा हुआ है, तो आप बिल्कुल जो है ना क्रॉप प्लांट को बिल्कुल सॉइल के लेवल से ही क्या करते हो, कट करते हो। ये आपकी सॉइल है, मिट्टी है, ये आपका क्रॉप प्लांट है जो कि मैच्योर हो चुका है। अब इसकी आप कटिंग करोगे तो कटिंग आप कहाँ से करोगे, बिल्कुल सॉइल के ऊपर से करोगे, ठीक है। या ना, मतलब ये नहीं हो कि आप यहाँ से कट कर रहे हो तो इतना जो पोर्शन है आपकी क्रॉप प्लांट का जो स्टॉक है वो बचा रहा है, नहीं, ऐसे नहीं करोगे आप, बिल्कुल जो है इस लेवल से आकर के कट करोगे, बिल्कुल ज़मीन के ऊपर से आप कट कर लोगे, ठीक है। ये कब पॉसिबल है, जब आप सिकल से करोगे, जब आप मैनुअली करोगे। अगर आप कंबाइन जैसी मशीन यूज़ करते हो तो कंबाइन जैसी मशीन क्या होती है, ये ना यहाँ से कट करती है, यहाँ से आप बोल सकते हो कि मैच्योर क्रॉप प्लांट को कट करती है। तो इतना जो पोर्शन है वो आप बोल सकते हो कि मिट्टी में ही लगा रह जाता है। अब ये तो बात हुई केवल एक क्रॉप प्लांट की। अब हमारे खेतों में तो इतने सारे प्लांट्स लगे होते हैं, इतनी बड़ी फसल होती है, तो अगर हर एक क्रॉप प्लांट में इतना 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 पोर्शन जो है ना बच जाए कटाई के टाइम पे, तो आप समझ सकते हो कि जो फोडर की, जिस फोडर की हम बात कर रहे हैं, जो जिस हे और चैफ वगैरह की हम बात कर रहे हैं, जिस स्टॉक की हम बात कर रहे हैं, जो कि हम कैटल्स को देते हैं खाने के लिए, फीड कराते हैं, उसकी क्वांटिटी तो कम हो ही जाएगी ना, क्योंकि हाथ से कर रहे हैं तो पूरा इतना पोर्शन लेके हम जा रहे हैं, और अगर मशीन से कर रहे हैं तो इतना पोर्शन छोड़ के हम कटाई कर रहे हैं, तो लॉस तो होगा, यानी कि लॉस आप बोल सकते हो या कमी तो आएगी ही, ठीक है। तो ये एक मेजर डिसएडवांटेज है। प्लस इसके बाद में क्या होता है, हाँ, तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो कंबाइन मशीन है वो क्या करती है, यहाँ से कट करती है। अब इतना जो पोर्शन ऑलरेडी मिट्टी में लगा हुआ है उसका क्या होगा, फिर किसान जो है ना इतने पोर्शन को खेतों में ही जला देते हैं। तो खेतों में जलाने से क्या, क्योंकि ऑब्वियस ही बात है इस वाले पोर्शन को कहीं ना कहीं तो डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा, क्यों, क्योंकि नेक्स्ट टाइम हमें खेती करनी कि नहीं करनी है। तो फिर इस वाले पोर्शन को जलाया जाता है। अब जलाया जाता है तो एयर पोल्यूशन जो हो रहा है वो तो अलग ही, साथ ही साथ कहीं और आग पकड़ने के भी चांसेस होते हैं। तो दो मेजर ड्रॉबैक है कंबाइंड मशीन को यूज़ करने के, कि एक तो आप बोल सकते हो कि हे यानी कि भूसे की यील्ड कम हो जाती है, और दूसरा ये कि आग पकड़ने के चांसेस होते हैं, ठीक है। चलो अब इसके बाद में नेक्स्ट क्या है हमारे पास, कुछ इस तरीके से winnowing की प्रोसेस होती है। देखो हाइट से जो है गेहूं को डाला जा रहा है, और ये कंबाइंड मशीन है जो कि harvesting भी कर रही है, Threshing भी कर रही है, winnowing कर रही है, सब एक साथ कर रही है काम, ठीक है। चलो तो अब क्या बचा, this is because the combines cut only the upper part of the standing crop and not from the uh, and not from, इसको from कर लेना, and not from near the ground. The stubs of crop plants left in the fields after harvesting are sometimes burnt by the farmers, यानी कि वो जो खूंटे लगे रह जाते हैं क्रॉप प्लांट्स के खेत में उसको फार्मर्स को जलाया जाता है, ठीक है। The burning of stubbles is harmful because of two reasons. The burning of stubbles of crop plants in the fields cause air pollution. The burning of stubbles in the fields may cause accidental fire to the harvested crop lying in the field and damage it. और खेतों में ही साइड में पड़ी जो हार्वेस्टेड क्रॉप है, अगर गलती से उसमें आग पकड़ गई तो पूरी की पूरी फसल ही बर्बाद हो जाएगी। तो इस तरीके से जो है, जो खूंटे लगे रह जाते हैं खेत में, उनको जलाया जाता है। तो जलाने के अलग अपने डिसएडवांटेज हैं, ठीक है। चलो, तो आज के लिए बस इतना ही। तो आज के इस सेशन में हमने harvesting पढ़ लिया है, Threshing पढ़ लिया है और winnowing पढ़ लिया है, ठीक है। अब अगर किसी को डाउट हो तो आप पूछ लीजिएगा कमेंट सेक्शन में, मैं आपके डाउट्स को वहीं पे क्लियर कर दूंगी। आई होप आज के सेशन में जित-, जितनी भी हमने प्रैक्टिसेस पढ़ी हैं वो सभी के सभी आपको समझ में आई होंगी। खेतों से पकी हुई फसल को काटने को हम harvesting कहते हैं, सीड ग्रेन्स को स्टॉक से अलग करने के प्रोसेस को हम Threshing कहते हैं, और सीड ग्रेन्स की ऊपर जो कवरिंग होती है जिसको हम चेफ या हे कहते हैं, उसको सीड ग्रेन से हटाने के प्रोसेस को हम winnowing कहते हैं, ठीक है। तो अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में और डिस्कस करेंगे एक और नया टॉपिक हमारे इस चैप्टर का। तब तक आप क्या करेंगे, हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है magnet brains डॉट कॉम उसे विजिट कर लीजिएगा, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे प्लेलिस्ट में अरेंज। तो आपके लिए उन्हें होगा देखना काफ़ी convenient. So do visit our official website magnet brains dot com. Till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.